Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा आज लाई हूँ क्लास 11th के लिए। आज हम कर रहे हैं क्लास 11th के एक हिंदी के कोर। याद रखिएगा 11th में दो कोर्स चलते हैं, कोर और इलेक्टिव, और दोनों की ही बुक हमारी अलग-अलग रहती है। आज हम कोर करा रहे हैं तो कोर में हमारी तीन बुक्स चलती हैं, Aroh भाग एक, वितान भाग एक और एक तीसरी बुक है अभिव्यक्ति और माध्यम, जो आपकी क्लास 11th 12th के लिए कंबाइंड है और साथ ही साथ इलेक्टिव और कोर के लिए भी कंबाइंड है। तो इसमें कुछ चैप्टर 11th के हैं, कुछ 12th के हैं। तो जो 11th के हैं वो 11th में हम पढ़ेंगे और जो 12th के हैं वो 12th में पढ़ेंगे। और इसी तरीके से 11th में जो चैप्टर हैं उसमें से कुछ चैप्टर आपके कोर और इलेक्टिव दोनों के लिए हैं, कुछ सिर्फ कोर के हैं और कुछ सिर्फ इलेक्टिव के हैं। तो इसको हम पूरी तरीके से जब पढ़ेंगे तो हम आपको बताएंगे। आ गए जैसे आज की बुक पे, आज आप देख रहे हैं कि हम कर रहे हैं Aroh भाग एक। Aroh भाग एक जो बुक है वो दो खंडों में विभक्त है, गद्य खंड और काव्य खंड। गद्य खंड के हम सभी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर चुके हैं। आज हम करने जा रहे हैं काव्य खंड। काव्य खंड का हमारे पास में जो चैप्टर है आज वो है अक्क महाद्वारा, अक्क महादेवी द्वारा प्रस्तुत है दो वचन। उनके दो वचन में पहला वचन है hey bhukh mat machal और दूसरा है He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar. ये दोनों ही वचन हमने डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़े हैं, एनसीईआरटी सोल्यूशन किया हुआ है, आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन किए हैं, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन किया है और इसका हम सभी कुछ कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज जो हम करने वाले हैं वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में हमारे सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे। जैसे आपको पता है कि हमसे दो तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में कर चुके हैं, आज हम कर रहे हैं सब्जेक्टिव। अच्छा, सब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी हमसे दो तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। एक तो होता है लघु उत्तरीय प्रश्न और दूसरा होता है निबंधात्मक प्रश्न। तो ये आपको वहाँ पर स्पेसिफाई करके नहीं दिया जाएगा कि ये लघु है कि ये निबंधात्मक है। आपको सीधे सीधे वर्ड लिमिट्स दे दी जाएंगी, उसी के अकॉर्डिंग आपको पहचानना होगा कि आपका ये लघु है कि निबंध। तो ये तो सीधे सिंपल है, लघु है तो भाई उसके आंसर हमें फोर्टी वर्ड्स के अंदर अंदर करने हैं और अगर निबंधात्मक है तो उसका सिक्सटी सेवेंटी वर्ड्स के अंदर करना होगा। तो जो भी वर्ड लिमिट दी रहेगी उसी के अकॉर्डिंग आप काम करेंगे। हम्म, चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। अक्क महादेवी भूख, प्यास, लोभ, मोह आदि से दूर क्यों रहना चाहती हैं? उन्होंने अपने आप को इन सब चीज़ों से दूर रहने की बात क्यों कही? क्योंकि जब हम ये सारी चीज़ों से अपने आप को ऊपर नहीं उठा पाते तो उनका मानना है कि हम भक्ति में लीन नहीं हो पाते हैं। इसीलिए उन्होंने इन सारी चीज़ों से अपने आप को बचाने के लिए बोला है। देखिए क्या है, अक मानवीय मनोविकारों से दूर रहना चाहती हैं। अब मानवीय मनो मनोविकार क्या होते हैं? कोई ऐसी चीज़ें जो हमको बुराई की तरफ ले जाती हैं, ठीक है। अब जैसे इसमें दिया गया है क्या है, भूख।
भूख और प्यास, इन दोनों के लिए व्यक्ति क्या करता है, कुछ भी कर सकता है। हम्म वो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को मार सकता है, चोरी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। तो ये एक जरिया है जिसके जरिए हम यहाँ काम कर सकते हैं। फिर उसके बाद आइए लोभ और मोह। किसी चीज़ का लोभ होगा या मोह होगा तो भी हम उसको पाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो इन चारों ही चीज़ों के जरिए क्या ये हमारे मनोविकार हैं, मन के विकार हैं। इनके जब ये हमारे पास में आते हैं ना तो क्या होता है कि हम कोई भी गलत प्रवृत्ति अपनाने के लिए आतुर हो जाते हैं, क्योंकि इनका मानना है कि भूख, प्यास और नींद मनुष्य को अपने वश में कर लेते हैं तथा लोभ, मोह, क्रोध, ईर्ष्या और मद उसकी चिंतन शक्ति का ह्रास कर देते हैं। इसके वशीभूत होकर ईश्वर से मिलन असंभव है, अतः वह इनसे दूर रहना चाहती है। तो कहने का क्या तात्पर्य है कि ये जो सारी चीजें होती हैं हम इन ये हमको अपने वश में करती हैं। जैसे लोभ, मोह, ईर्ष्या, क्रोध, ये सारी चीजें क्या होंगी, ये गलत चीजें हैं। हम जब भी इनके वश में आएंगे ये हमारे मन में किसी भी तरह के अच्छे विचार को कभी नहीं आने देंगे। पहली चीज ये याद रखिए। दूसरा चीज जो यहाँ पर इन्होंने भूख, प्यास और नींद बताई, ये एक ऐसा विकार है जो कहते तो भाई ये शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन कुछ लोगों ने इस पे भी विजय प्राप्त करी है। बड़े बड़े महा अगर महर्षि वगैरह देखें जो वर्षों सालों तक जो है तपस्या करते थे तो उन्होंने इस पे भी विजय प्राप्त करी है। तो ये चीज़ उन्होंने बोला कि मुझे ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए, क्योंकि हम इसके वश में जब आ जाते हैं तो हम फिर ईश्वर की शक्ति की भक्ति से दूर हो जाते हैं। तो इसीलिए इन सारी चीज़ों से क्यों दूर रहना चाहते हैं, क्योंकि इनके वश में होते हुए हम ईश्वर की शक्ति की पूजा नहीं कर सकते हैं। प्रश्न संख्या दो है, प्रथम वचन में कवयित्री द्वारा मानवीय विकारों को दुत्कारना क्या प्रदर्शित करता है? तो hey bhukh mat machal, पहला वचन क्या है, hey bhukh mat machal. अब इसमें उन्होंने क्या बोला है कि जितने भी मानव मा, क्या कहते हैं मानव विकार हैं, डियर मानवीय विकारों को धुतकारा है, धुतकारा यानी कि अपने आप से दूर किया करना क्या प्रदर्शित करता है, ये क्या चीज बताता है कि वो ऐसा क्यों कर रही हैं। तो देखिए क्या है, प्रथम वचन में कवयित्री भूख, प्यास, नींद, क्रोध, मोह, मद, लोभ, ईर्ष्या आदि मानवीय विकारों को धुतकारती हैं। इससे पता चलता है कि कवयित्री यह मानती हैं कि ये सभी भाव मनुष्य को ईश्वर से दूर ले जाते हैं। या अब ईश्वर से दूर ले के पास रहना और दूर जाने का क्या तात्पर्य होता है? ईश्वर के पास भाई भाई ईश्वर कहीं पे भी हमको साकार रूप में तो मिलते नहीं, जैसा कि माना गया है कि ईश्वर हमारे ही अंदर होते हैं। तो अब ईश्वर हमारे अंदर किस रूप में होते हैं? ये होते हैं हमारी अच्छाई के रूप में। हम्म को, कोई भी आप धर्म ले लीजिए, उनके ग्रंथों को उठा लीजिए, उसमें सिर्फ एक ही बात कही जाती है कि ईश्वर कहीं नहीं मिलता, हमारे अपने अंदर होता है और बस हमें उसके खोजने की निगाह चाहिए। अब वो खोजने की निगाह क्या होती है? जब हम अपने अंदर की सारी बुरी चीज़ों को छोड़ देते हैं, हम्म, और उसके बाद जो अच्छाइयाँ बसती हैं। अब अच्छाइयाँ कैसे होंगी? जैसे किसी की हेल्प करना है, किसी पे दया करना है, कोई तकलीफ़ में है तो उसकी तकलीफ़ों को दूर करना है, बड़ों का सम्मान करना है, बच्चों को प्यार देना है, जानवरों से भी बहुत ज़्यादा प्रेम और स्नेह करना है। तो ईश्वर तो यही बोलते हैं ना, सृष्टि के रचना क्या बोलते हैं कि भाई हमने आपको मनुष्य बनाकर भेजा है तो आपको मनुष्य बनकर रहना है। मनुष्य एक ऐसा प्राणी इस पृथ्वी पर भेजा गया है जो सिर्फ अपने लिए ही नहीं दूसरों के लिए भी भले का कार्य कर सकता है। जानवर नहीं कर सकता, जानवर सिर्फ अपने लिए करता है, लेकिन मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो सिर्फ अपने लिए नहीं औरों के लिए भी कार्यरत रह सकता है और दूसरों की हेल्प कर सकता है। तो वही चीज़ उन्होंने बोला कि ये जो जितने मनोविकार है, भूख, प्यास, नींद, क्रोध, मोह, मद, लोभ, ईर्ष्या, ये सारी चीज़ें हमारे अंदर जब आती हैं तो हम ईश्वर के पास नहीं रह पाते, अर्थात हमारे अंदर से अच्छाई होगी ही नहीं। हम चाहे जितनी कोशिश कर लें हम अच्छा नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये सारी चीज़ें तभी वो कहती है कि अपने आप से दूर रखिए तो हम ईश्वर को पालेंगे, अर्थात अपने अंदर से जो अच्छाइयाँ हैं वो हम बाहर लेकर आ पाएंगे। जबकि वह सभी मनुष्यों को ईश्वर प्राप्ति की ओर अग्रसर करना चाहती हैं। अब उन्होंने क्यों बोला इसे, भाई ये वचन लिखा, वो तो इस मर्म को जान गई थी। अब उन्होंने इस वच, जो वचन है इसको लिखने का सिर्फ एक यही तात्पर्य था कि सिर्फ मैं ही नहीं बाकी लोग भी इस बारे में जाने, हम्म, और चाहते हैं कि वो भी ईश्वर को पाएं। कवयित्री का आचरण ये प्रदर्शित करता है कि वह अपने साथ साथ दूसरों को भी ईश्वर प्राप्ति का मार्ग दिखाना चाहती हैं। तो यानी कि उन्होंने तो ये चीज़ प्राप्त कर ली, ठीक है, कि हाँ हमें ईश्वर कैसे मिलना है ये चीज़ उनको पता तो चल गई, लेकिन अब वो ये चाहती हैं कि बाकी लोग भी ईश्वर को प्राप्त करें। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसको ये सारी चीज़ें लोगों को बतानी शुरू करी कि जब तक हमारे अंदर ये सारी चीज़ें रहेंगी तब तक हम ईश्वर को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो सबसे अच्छा तरीका क्या है, अपने आप से ये सारे विकार दूर करिए और ईश्वर को प्राप्त कर लीजिए। तो अपना तो उन्होंने प्राप्त किया ही किया और औरों को भी बताकर उनको भी ईश्वर के प्राप्ति मार्ग में प्रशस्त किया। प्रश्न संख्या तीन है, कवयित्री किसका संदेश लेकर आई हैं और क्यों? तो क्या था, शिव शिव जी को क्या बोला जाता है बताइए, क्या था वहां पर? चन्न मल्लिका अर्जुन। क्या बोलते हैं? चन्न मल्लिका अर्जुन। ये नाम शिव जी का ही है, ध्यान रखिएगा। हम्म कवित्री अपने आराध्य चन्न मल्लिका अर्जुन देव अर्थात भगवान शिव का संदेश लेकर आई हैं, क्योंकि शिव का संदेश कल्याणकारी है। अब कहते हैं कि शिवजी ने ही इस सृष्टि का प्रारंभ किया था। हम्म तो शिव जी की के आदेश से ब्रह्मा जी ने इस पूरे ब्रह्मांड को रचना शुरू किया था। हम्म जो भी प्राणी अपनी इंद्रियों को वश में कर कर सच्चे हृदय से उनकी भक्ति करते हैं, उन्हें सांसारिक भव सागर से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। तो जैसे कि हमने बताया कि अक्क महादेवी जो हैं वो शिव जी की अनन्य भक्त थी और उन्हीं की आराधना में उन्होंने अपना पूरा जीवन व्यतीत किया। तो वो उनके जो संदेश हैं, अब उनका संदेश क्या, उनका संदेश तो जब जब उन्होंने इस पूरी सृष्टि का निर्माण किया और साथ ही साथ यहाँ सारे प्राणियों को दिया, तो हम सभी उनके ही ये पुत्र पुत्रियाँ हुए। तो अब जाहिर सी बात है, जब हमारे वो पिता हैं, परम पर कहते हैं ना परम पिता परमेश्वर, तो जब वो हमारे पिता हैं तो उन्होंने जो चीज़ें कही हैं, जो चीज़ें बोली हैं, वो हमारे सामने अक्क महादेवी ने रखी कि हमको इन सारी चीज़ों का पालन करना है। तो किसका संदेश लेके आई वो? चन्न मल्लिका अर्जुन अर्थात शिव का संदेश लेकर आई थी कि हमें जो है इन सांसारिक मोह माया से मुक्ति करके ईश्वर के बताए गए मार्ग पर चलना है। जहाँ पर अब ईश्वर का बताया मार्ग कौन सा है? वो मार्ग है जहाँ पर हम दूसरों का भला कर सके, दूसरों के लिए अच्छा कर सके। अपना तो कर रहे हैं लेकिन साथ में दूसरों के लिए भी जितना हम कर सकते हैं वो करें। प्रश्न संख्या चार है, हे मोहपाश अपने ढील, पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। क्या है? हे मोहपाश अपने ढील। अब तो यहाँ पर क्या मतलब है इसका अर्थ, जो अगर हम शाब्दिक अर्थ निकाले तो मोह, मोह मतलब क्या होता है? किसी चीज की आसक्ति। तो अगर हमें किसी चीज़ का मोह है तो हम वो उनसे हम क्या बोल रहे हैं कि मेरे को उनके बंधनों, जो मोह है वो अपने बंधनों को ढीला कर दे ताकि मैं उसके बंधन से निकल कर चली जाऊं। अब इसका अर्थ क्या हुआ? देखिए, हमें हर हर व्यक्ति के लिए अंदर कोई ना कोई चीज़ का मोह होता ही होता है। किसी वस्तु का हो सकता है, किसी व्यक्ति का हो सकता है, किसी पशु का हो सकता है। हर व्यक्ति का अपना एक मोह होता है। अब वो मोह को पाने के लिए हम कुछ भी करते हैं। तो यहाँ पर जो है अक्क महादेवी ईश्वर से प्रार्थना कर रही हैं कि ये जो मोह का पाश है, यानी कि मोह का जो जाल है, इसको ढीला कर दीजिए ताकि मैं इनसे बाहर निकल सकूं। तो देखिए क्या है, प्रस्तुत पंक्ति में कवित्री का आशय है कि मनुष्य मोह के वशीभूत अर्थात सांसारिक विषय वासनाओं, घर परिवार, माता पिता इत्यादि के प्रति लगाव व आसक्ति के बंधनों में बंधा हुआ है। तो हमने कहा ना, हर व्यक्ति का अपना एक मोह एरिया होता है, मतलब हम किसी को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और हमेशा उसको अपने पास रखना चाहते हैं, वही मोह कहलाता है। अब ये कोई रिश्ता भी हो सकता है, कोई वस्तु भी हो सकता है, कोई प्राणी भी हो सकता है।
उन्हें ढील ढील अर्थात त्याग दे। तो कहने का तात्पर्य क्या है कि जो मोह का जो जाल है वो ढील दे। ढील देने का मतलब क्या होता है, ढीला कर देना भी होता है और त्याग देना भी होता है। तो यहाँ पर उन दोनों से ही तात्पर्य है कि अर्थात हमारा मोह जिस चीज़ से भी है उस मोह को हमें त्याग देना है या उसका जाल जो है ढीला हो जाए तो हम उससे निकल सके, ये भी है। इन विषय वासनाओं के मोह में जब तक तू बंधा रहेगा तब तक तुझे ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती, इसीलिए तू इस बंधन से मुक्त होकर ईश्वर प्राप्ति के मार्ग पर अग्रसर हो। तो उन्होंने बोला कि तुम्हारे, अब यहाँ पर कवयित्री क्या बोल रही हैं कि तुम जिस भी मोहपाश में बंधे हो, यानी किसी के भी मोह के बंधन में अगर बंधे हो तो उसको त्याग दो, क्योंकि जब तक तुम्हारे अंदर मोह रहेगा तुम ईश्वर की प्राप्ति के मार्ग पर चल ही नहीं पाओगे, ईश्वर को प्राप्त ही नहीं कर पाओगे। तो पहले तुम्हें तुम्हारा जो मोह है, अब वो सांसारिक मोह है, अब इसमें कोई बंधन है, वस्तु है, कुछ भी हो सकता है, तो जो भी चीज़ का तुमको मोह है उसको त्याग दो ताकि तुम आगे चलकर ईश्वर को प्राप्त कर सको। प्रश्न संख्या पांच है, मंगवाओ मुझसे भीख का आश्रय स्पष्ट कीजिए। अब देखिए क्या है, मंगवाओ मुझसे भीख। हमारे अंदर जो है भीख मांगने की जो एक स्थिति होती है वो कहते हैं सबसे डाउनफॉल एरिया होता है। मतलब जब हमारी स्थिति बहुत ही ज़्यादा ख़राब होती है, आखिरी रास्ता होता है अपने आप को जीवित रखने का, वो होती है भीख। अब ये आखिरी रास्ते में देखिए जब हम भीख मांगते हैं तब हमारा अहंकार, गर्व, दर्प, सम्मान और क्या कहते हैं जितनी संपत्ति, ये सभी कुछ तबाह हो चुकी होती है। तो उन्होंने बोला ना कि मंगवाओ मुझसे भीख, अर्थात जब मैं भीख मांगूंगी तो मेरे अंदर से क्या ये सारी जितनी भी विषय वासनाएं हैं ये सभी कुछ समाप्त हो चुकी होंगी, और जब मैं भीख मांगने लगूंगी तो मेन तो वो यही चीज़ कह रही है ना कि मुझसे मुझे तो सारी चीज़ें अर्थात सब कुछ त्याग कर ईश्वर के मार्ग में चलना है। तो जब हम भीख मांगते हैं तो अपने अंदर का अहंकार तो मेरा सबसे पहले ही खत्म हो चुका होता है, तभी तो हम भीख मांगेंगे। किसी चीज़ से कोई मांगना, अब आपसे बोल दिया जाए सड़क के किनारे बैठ के कटोरा लेकर भीख मांगो, तो यानी कि आपके अंदर का तो पूरा क्या कहते हैं जो स्वाभिमान है, अभिमान है, जो मैं शब्द अहंकार है, वो कहीं ना कहीं सब तरीके से ख़त्म हो गया, तभी आप ये काम कर पाओगे। और ईश्वर प्राप्ति के लिए मैं का ख़त्म होना पहले ज़रूरी है, अर्थात अहंकार का समाप्त होना पहले ज़रूरी है। तो वही चीज़ कहा है, कवित्री अपने आराध्य से कहती हैं कि वह मुझे भीख मंगवाएं, अर्थात वह स्वयं को निरीह, असहाय और असमर्थ बनाना चाहती हैं। इससे उसकी मैं अर्थात अहंकार की भावना का लोप हो जाएगा।
और वह ईश्वर का स्मरण करने के लिए विवश हो जाएंगी। इस प्रकार ईश्वर उसे शीघ्र ही प्राप्त हो जाएगा। तो बेसिकली क्या है कि जब हम भीख मांगने के लिए, जब मेरे से भीख मांगने की स्थिति आएगी, यानी कि मेरे पास से मेरा सब कुछ समाप्त हो चुका है, बस एक हमारे अंदर जो अहंकार बचा था, जब मैं भीख मांगने लगूंगी तो वो अहंकार भी मेरा समाप्त हो जाएगा। और इस तरीके से जब मेरे अंदर से ये सारी विषय वासनाएं समाप्त हो जाएंगी तो मैं आसानी से ईश्वर को प्राप्त करने के मार्ग पर चल पाऊंगी और ईश्वर को प्राप्त कर पाऊंगी। प्रश्न संख्या छह है, झोली फैलाऊं और न मिले भीख, पंक्ति के माध्यम से कवित्री क्या कहना चाहती है। अब उन्होंने ये तो बोल दिया कि जब मेरे से भीख मंगवाओगे तो क्या होगा कि मेरे अंदर का तो अहंकार खत्म हो गया। अब आ गए हम भीख मांग रहे हैं। अब भीख मांगने की स्थिति में क्या है कि झोली मैं फैलाऊं और मुझे भीख ना मिले, और कहीं कोई अगर कुछ डाल भी दे तो वो नीचे गिर जाए और कोई कुत्ता उसको लेकर चला जाए। यही बात हुई थी ना। तो अर्थात कहने का तात्पर्य क्या है कि मुझे इतना ज़्यादा त्रस्त कर दो, यानी कि ये सारी विषय वासनाएं अभी भी भीख मांगने की स्थिति के बाद भी अगर मेरे अंदर कुछ बचा है तो जब मैं झोली फैलाऊं तो मुझे कुछ भी प्राप्त नहीं हूँ, ये चीज़ वो कहती है। झोली फैलाऊं और न मिले भीख पंक्ति के माध्यम से कवित्री ईश्वर से प्रार्थना करती है कि यदि अपना अहंकार त्याग कर भीख मांग रही हूं और अगर उसमें अहंकार का थोड़ा सा भी अंश शेष हो तो उसे भीख ना मिले। अब ये तो बताया गया कि अहंकार हम त्याग कर ही भीख मांगेंगे, हमारे अंदर अहंकार, लेकिन तब भी कहीं ना कहीं जो है अगर कोई ऐसा व्यक्ति होता है कि तब भी उसके अंदर अहंकार रह जाता है, तो उस कंडीशन में क्या करे कि जब वो भीख मांगे तो उसकी भीख भी उसको ना मिले, यानी कि इससे आप समझ जाओ कि अभी हमारे अंदर अहंकार जीवित है, इसलिए ईश्वर अभी और परीक्षाएं ले रहे हैं। कवित्री इसके माध्यम से ये कहना चाहती हैं कि जब तक मेरे भीतर से अहंकार का भाव पूर्ण रूप से समाप्त नहीं हो जाता तब तक तुम ऐसी ही परिस्थितियों का निर्माण करना जिनसे मेरा अहंकार समाप्त हो जाए। तो ये इस, इस लाइन के माध्यम से क्या है, झोली फैलाऊं और न मिले भीख के माध्यम से ये कहना चाहती हैं कि मैं अब अपना अहंकार त्याग कर भीख मांग रही हूँ, और अगर अभी भी लेश मात्र भी अगर मेरे अंदर अहंकार बाकी है तो मुझे भीख ना मिले, मुझे इतना परेशान करो, मेरी मेरे को इतना त्रस्त करो ओ कि जिससे मेरे अंदर का सारा अहंकार नष्ट हो जाए। यानी कि ऐसी स्थितियों में मुझे लेकर आओ कि सारे अहंकार को समाप्त कर दो। तो ये स्थितियां क्या थी, उन्होंने बोला झोली फैलाऊं भीख ना मिले, और भीख मिले भी तो जमीन पे गिर जाए और कुत्ता कोई आकर उसको लेकर जाए, ये बात उन्होंने बोली थी। तो वही चीज़ ये और भी ड्रास्टिक स्थितियों को बता रही कि मैं भूख से मचल रही हूँगी और मुझे भीख नहीं मिलेगी, और भीख में अगर कोई कुछ दे भी तो वो ज़मीन पर गिर जाए और वो भी मेरे मुंह ना लगे। ये और बुरी परिस्थितियां मेरे साथ पैदा करो क्योंकि अभी मेरे अंदर अहंकार जीवित है।
प्रश्न संख्या सात है, चन्न मल्लिका अर्जुन की भक्ति के लिए किन चीजों को छोड़ना आवश्यक है? यानी कि जब हम शिव की आराधना करते हैं, आराधना करना चाहते हैं, तो हमें क्या-क्या चीजें छोड़नी पड़ती हैं? लोभ, मोह, क्रोध, लाभ, हानि, भूख, प्यास, नींद, ये सभी कुछ हमको छोड़ना पड़ता है, तब कहीं जाकर हम जो है शिव की आराधना कर पाते हैं। चन्न मल्लिका अर्जुन की भक्ति के लिए लोभ, मोह, क्रोध, ईर्ष्या, मद का त्याग करना आवश्यक है। भूख प्यास पर भी नियंत्रण जरूरी है। यानी कि जो हमारे अंदर की जो बुरी भावनाएं हैं उन्हें तो त्याग करना ही करना है, पर शारीरिक जो आवश्यकताएं हैं उन पर भी हमें नियंत्रण करना है। यानी कि भूख, प्यास और नींद जो कहते हैं ना जीवित रहने के लिए ज़रूरी है, तो उनको भी अपनी आराधना के द्वारा, मतलब अपनी शक्ति के द्वारा उन्हें भी कंट्रोल में करना है। प्रश्न संख्या आठ है, कवयित्री अपना समस्त सांसारिक वैभव छीन लेने की प्रार्थना ईश्वर से कर रही हैं, क्यों? उन्होंने क्यों ऐसा कहा कि मेरी सारी सांसारिक वैभव छीन लीजिए? अब वैभव का मतलब क्या होता है? अब मेरे पास जितनी चीज़ें हैं, अब जितनी भी संपत्ति है, जितनी भी जीवित रहने की ज़रूरतें हैं, चीज़ें हैं, वो सभी आप मेरे से छीन लीजिए, क्योंकि जब तक मेरे पास ये सारी चीज़ें रहेंगी मेरे अंदर लोभ भी रहेगा, मोह भी रहेगा, क्रोध भी रहेगा, ईर्ष्या भी रहेगी, अहंकार भी रहेगा। तो ये जब तक मेरे पास ये सारी चीज़ें रहेंगी ये तो अब सारी ये चीज़ें मेरे अंदर बनी रहेंगी, सारी विषय वासनाएं बनी रहेंगी और मैं आपकी भक्ति के मार्ग पर चल ही नहीं पाऊंगी। इसलिए पहले ज़रूरी है कि आप ये सारी चीज़ें मेरे अंदर से ये हटा दें। कवयित्री जानती है कि सांसारिक पदार्थ व्यक्ति के मन में घमंड, लालच, ईर्ष्या, लोभ, मोह इत्यादि दुर्गुण उत्पन्न करते हैं। वह चाहती है कि इससे मुक्त होकर वह ईश्वर के प्रति पूरी तरह समर्पित हो जाए। तो यानी कि समस्त सांसारिक वैभव। अब देखिए, कोई व्यक्ति जो अमीर होता है उसके लिए उसका बंगला, गाड़ी, महंगी महंगी वस्त्र, ये सारी चीज़ें उसके लिए सांसारिक वैभव होता है। लेकिन अगर एक हम गरीब व्यक्ति के लिए आ जाए तो उसके एक जोड़ी शर्ट भी होगा, उसका छोटा सा झोपड़ा होगा, हैं, बैठने के लिए चटाई होगी, वो भी उसका सांसारिक वैभव है। यानी कहने का मतलब है व्यक्ति चाहे जैसा है, अमीर है या गरीब है, उसको जीवित रहने के लिए जो जो चीज़ें रिक्वायरमेंट हैं, घर, कपड़ा, खाना, ये सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें उसका सांसारिक वैभव होता है, चाहे अमीर हो चाहे गरीब। अब वो जब सारी चीज़ें जब तक हमारे पास रहेंगी, हमारे पास लोभ भी रहेगा। यानी कि अब मान लीजिए हमारे पास एक ज़मीन में सोने के लिए चटाई है, हम सो रहे हैं, तो हमें ये लोभ रहेगा किसी तरीके से हम एक छोटा सा गद्दा ले आते हैं और इस चटाई के ऊपर बिछा लेते हैं तो हम अच्छे से सो पाएंगे। तो इस तरीके से हमारे अंदर लोभ आ रहा है ना। हम्म?
अब हमारी चटाई है तो हमको ये ईर्ष्या भी होती है कि उसके पास उसकी चटाई दूसरे की चटाई अच्छी है, मेरी चटाई इतनी अच्छी नहीं है, तो ईर्ष्या भी आ गई। लालच आ जाता है कि अरे उसके पास इतनी अच्छी चटाई है तो मेरे को भी लाना है, या मैं उसकी चुरा लूँ, है ना। तो इस तरीके से हमारी जितनी भी वस्तुएं हैं ये हमारे अंदर ये सारी विषय वासनाओं को पैदा करती हैं और ये सारी विषय वासनाएं ईश्वर की भक्ति के मार्ग में बाधा उत्पन्न करती है। इसीलिए वो बोलती है कि मेरे सारे सांसारिक वैभव को छीन लो। प्रश्न संख्या नौ है, शैव आंदोलन में अक्का महादेवी का क्या योगदान रहा? शैव आंदोलन का मतलब तो आप समझ ही गए ना, शिव की भक्ति के लिए किया गया जो आंदोलन। इसमें जो है ना वो सभी लोग आए जो शिव के आरा मतलब शिव की आराधना करने वाले थे। <coughs> सॉरी, अक्का महादेवी के कारण बड़ी संख्या में शैव आंदोलन से निचले तबकों की स्त्रियां जुड़ी और अपने संघर्ष और यातना को कविता के रूप में व्यक्त किया। तो कहने का मतलब ये है, जब अक्का महादेवी ने शिव का संदेश लेकर आई, लोगों को बताया, तो अब वो चूंकि एक स्त्री थी, ठीक है, अक्का महादेवी तो एक स्त्री थी, तो इसी तरीके से इस आंदोलन में जितने भी निचले तबकों की स्त्रियां थी, कहने का मतलब ये था कि जो लोग अब निचले तबके लोगों के साथ क्या प्रॉब्लम होती है, उनको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है क्योंकि उनका जीवन अभाव में होता है। अब ये अभाव के कारण बहुत सारी यातनाएं भी होती हैं, परेशानियां भी होती हैं और स्त्रियों को इस चीज़ का आभास बहुत ज़्यादा होता है। तो इस कारण क्या होता है कि वो स्त्रियां ज़्यादा प्रताड़ित रहती हैं, उनकी कभी-कभी शोषण भी होता है। तो ये सारी चीज़ें होने के कारण क्या होता है, ये निचले तबके की औरतें ऐसा रास्ता खोजती हैं जहां उनको सुकून और शांति प्राप्त हो। तो जब अक्का महादेवी ने ये सारे वचन कहे तो ये निचले तबके की औरतों के ऊपर बहुत प्रभाव पड़ा और ये सभी औरतें उनके साथ जुड़ गईं। तो ये शैव आंदोलन में तब्दील हो गया। अब शैव आंदोलन का तात्पर्य क्या था, शिव की भक्ति में एक बहुत बड़ा हुजूम चल पड़ा और लोग सभी उनके आराधना करने लगे। तो इस तरीके से जो निचले तबकों की स्त्रियां थी ये उनको थोड़ा सा सुकून तो मिला ना, हम्म वही चीज़ हुआ। तो इस तरीके से इस स्त्रियां जुड़ी जो अपने संघर्ष और यातना को कविता के रूप में व्यक्त करती, यानी कि कविताएं खुद उन्होंने भी कविताएं, जैसे अक्का महादेवी कविता कर रही थी वैसे उन्होंने भी अपनी बहुत सारी कविताएं करी और उनके जीवन का जो संघर्ष था, जो तकलीफें थी, उन सभी को वो कविताओं के माध्यम से व्यक्त करी करती रही। प्रश्न संख्या दस है, hey bhukh mat machal प्रथम वचन का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए। जो पहला वचन है ना, hey bhukh mat machal, इसका जो केंद्रीय भाव है आखिर इसके अंदर हमें समझाने की कोशिश करी क्या जा रही है। तो उसका सीधा सीधा क्या जो समझाने की कोशिश करी गई है वो है कि अपने अंदर की सभी विषय वासनाओं, सभी मनोविकारों को त्याग कर शिव की भक्ति में के मार्ग में प्रशस्त होइए, क्योंकि ये सभी विकार जो हैं जब तक हमारे अंदर रहेंगे हम शिव की आराधना नहीं कर पाएंगे। ये पूरा इसका केंद्रीय भाव है। कवयित्री अक्क महादेवी ने इस वचन में भगवान शिव की भक्ति करने का संदेश दिया है। भक्ति मार्ग में अनेक बाधाएं आती हैं। जब हम भक्ति करते हैं तो ज़ाहिर मानिए कि ईश्वर खुद भी हमारी परीक्षा लेने के लिए बहुत सारी परेशानियां खड़ी करते हैं। हम वही होता है। महादेवी ने इस बाधक तत्वों का उल्लेख कर उससे बचने को कहा है। अब ये बाधक तत्व क्या है? आपके लोभ, मोह, क्रोध, ईर्ष्या, मद, भूख, प्यास, नींद, इन सभी तत्वों का उल्लेख, इन सभी से बचने का के लिए कहा है कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो क्या करती हैं, वो हमारे मार्ग को और ज़्यादा मुश्किल बनाती हैं। इसके लिए कोई उपदेश ना देते हुए कवित्री ने उन मनोविकारों को की मनुहार की है कि मतलब ठीक है, आपके अंदर ये जो सारी चीज़ें हैं इनको आपको त्यागना है, जो ईश्वर ईश्वराध्याना में बाधा पहुंचाते हैं। भूख प्यास ईश्वर के ध्यान केंद्रित नहीं होने देते। तो जहां ये सारी चीज़ें जो हमारे अंदर के मन विकार हैं हमें ईश्वर की आराधना नहीं करने देते, वहीं हमारे शरीर की जो चीज़ें हैं जैसे भूख प्यास और नींद है, ये हमारा ध्यान ईश्वर की भक्ति से भटकाते हैं। तो इसलिए इन सारी चीज़ों से हमें बचना है, यानी इन सारी चीज़ों को त्याग देना। यही इस प्रथम वचन का केंद्रीय भाव रहा है। क्रोध, मोह, लोभ, मद और ईर्ष्या जब तक मन में रहते हैं मनुष्य ईश्वर का ध्यान नहीं कर पाता। कवित्री ने इन विकारों से निवेदन किया है कि वे अपना प्रभाव उस पर ना डालें। कवित्री ने कहा है कि मनोविकारों के प्रभाव से मुक्त होकर हम सच्चे मन से ईश्वर की प्रति समर्पित हो सकते हैं। तो उन्होंने सीधे सीधे क्या कहा है कि आ, हमारे अंदर ये सारे मनोविकार होते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, मानते हैं। अब वो इन विकारों से ही प्रार्थना कर रही हैं कि वो कृपा आप जो है कृपा कर कर मेरे ये शरीर को छोड़कर चले जाइए, क्योंकि मैं ईश्वर की भक्ति यानी कि शिव की भक्ति करना चाहती हूँ। तो आप अगर चले जाओ, जब तक रहोगे तब तक हम ईश्वर की भक्ति नहीं कर पाएंगे। तो वो उनको उनसे मनुहार कर रही हैं, उनको मना रही हैं उन मनोविकारों से कि आप मुझे छोड़कर चले जाइए, और इन प्रभावों से वो मुक्त होकर ईश्वर की आराधना करना चाहती हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है, द्वितीय वचन, He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar का भाव लिखिए। अब यहाँ पर उन्होंने, अब जूही का जो फूल होता है वो बहुत ही ज़्यादा कोमल होता है, तो यहाँ ईश्वर को कैसा बताया गया है, जूही के फूल के समान बताया गया है। तो वो ही इस पूरी कविता का केंद्रीय भाव रहा है। तो देखिए इसको कैसे लिखेंगे।
He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar में कवयित्री ने ईश्वर को उदार तथा दयालु बताया है। कवयित्री ईश्वर के प्रति पूरी तरह समर्पित होना चाहती हैं, किंतु संसार में माया, मोह, लोभ, क्रोध उनके समर्पण में बाधक हो रहे हैं। यह मेरा घर, यह मेरा भाई आदि मोह भरे विचार उनके मन को ईश्वर की भक्ति ये लगन में से नहीं करने देते हैं। मैं और मेरा अहंकार कवयित्री को ईश्वर के निकट पहुंचने नहीं दे रहा है। तो उन्होंने क्या बताया इस सारे में कि He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar, उन्होंने बताया कि जैसे जूही का फूल बहुत ही कोमल होता है, नरम होता है, उसी तरीके से जो हम मेरे ईश्वर हैं अर्थात जो शिव है, वो शिव के लिए ही उन्होंने दोनों ही वचन लिखे। तो शिव के लिए क्या कह रही हैं कि मेरे शिव भी इतने ही उदार और दयालु हैं। अब मैं उनकी आराधना करना चाहती हूँ, लेकिन मेरे मन अंदर के जो विकार हैं वो मुझे आराधना में पूरी तरीके से लीन नहीं होने दे रहे हैं। तो मैं उनमें अगर लीन होना चाहती हूँ तो कृपया करके मेरे अंदर से ये सभी मनोविकार निकाल दो। अब ये मनोविकार जो हैं ये हमारे बंधनों को लेकर भी हो सकते हैं, किसी वस्तु को लेकर भी हो सकते हैं। तो क्यों? क्योंकि ये हमारे ईश्वर की आराधना में कहीं ना कहीं बाधा को उत्पन्न कर रहे हैं। ईश्वर की निकटता, ईश्वर की प्राप्ति तभी संभव है जब साधक में अकिंचनता का भाव हो, यानी कि जब हम किसी चीज़ से आसक्त होते हैं तब हम ईश्वर के प्रति समर्पित नहीं हो पाते हैं। तो उन्होंने यही कहा कि जब तक हम किसी, कोई भी हर एक चीज़ को त्याग नहीं देते तब तक ईश्वर में लीन नहीं हो पाएंगे। सांसारिक तत्वों का स्वामित्व उसे अहंकारी बनाता है, यानी कि ये जो सांसारिक चीज़ें हैं जितनी भी हैं, चाहे हमारा कोई रिश्ता हो चाहे वस्तु हो, ये कहीं ना कहीं हमारे अंदर अहंकार को लेकर आता ही है। कवयित्री ईश्वर से प्रार्थना कर रही हैं कि वह अपना घर पूरी तरह भूल जाएं, उसे मांगने पर भीख ना मिले तथा कोई कुछ दे तो वह उसके पास न पहुंचे। इस अकिंचनता की प्राप्ति के साथ ही चन्न मल्लिका अर्जुन के प्रति उनका समर्पण पूर्ण हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि मेरे अंदर जो है लेश मात्र का भी अहंकार ना बचे, इसलिए मेरे साथ ऐसी परिस्थितियां पैदा करो कि जो है मेरे अंदर से ये सारी चीज़ें निकल जाएं। और इनको निकालने के लिए कि अगर मेरे साथ ऐसी परिस्थितियां पैदा करो जैसे कि मुझसे भीख मंगवाओ, मेरे को भीख ना मिले, मेरे को कुछ भी ना मिले, इतना तिरस्कार मिले कि मेरे अंदर से जितना भी अहंकार है वो सभी कुछ मिट जाए और मैं अपने आराध्य चन्न मल्लिका अर्जुन की आराधना में लीन हो पाऊं। प्रश्न संख्या बारह है, पुरुष वर्चस्व के विरुद्ध अक्का महादेवी ने अपने आक्रोश को किस प्रकार प्रकट किया है? अब देखिए, जब अक्का महादेवी थी तो उस समय, वो समय भी समाज पुरुष वर्चस्व में था, यानी कि पुरुष प्रधान देश जो था वो हमारा समाज था।
अभी भी है पुरुष प्रधान, लेकिन अब धीरे धीरे स्त्रियों को भी उसमें जो है अधिकार मिलना शुरू हो गया है, उनकी बातों को समझने लगे। लेकिन अब उस समय क्या था, पुरुष वर्चस्व था पूरी तरीके से। चाहे आप ईश्वर की आराधना कर लो, चाहे समाज में कुछ कर लो, हर जगह पुरुष वर्चस्व था। तो वही चीज़ उन्होंने बोला कि अपने शब्दों में उन्होंने अपनी इस आक्रोश अर्थात गुस्से को किस प्रकार व्यक्त किया है। तो देखिए कैसे है। अक्क महादेवी अपूर्व सुंदरी थी। एक स्थानीय राजा ने उनके अद्भुत सौंदर्य पर मुग्ध होकर उनसे विवाह करना चाहा। अक्क महादेवी ने विवाह के लिए राजा के सामने तीन शर्तें रखी। शर्तों का पालन न होने पर अक्क महादेवी ने उसी समय राजभवन छोड़ दिया। उन्होंने राजमहल छोड़ने के साथ ही वहां से निकलते ही अपने शरीर के समस्त वस्त्र उतार कर फेंक दिए। अब उन्होंने क्या बताया, भाई पुरुषों पुरुष जो हैं वो स्त्री के सौंदर्य पर मोहित होते हैं, उसके शारीरिक सौंदर्य की हम बात कर रहे हैं। अब क्या हुआ, जब राजा मोहित हो गए तो उन्होंने बोला कि ठीक है, आपको अगर विवाह करना है हम करेंगे, लेकिन हमारी तीन शर्तों को पूरा करिए। तो वो तीन शर्तें नहीं पूरी कर पाए, तो इस बात से वो क्रोधित हो गई और तुरंत ही वहाँ से निकल गई। वहाँ से निकलने के बाद उन्होंने अपने शरीर के सभी वस्त्रों को त्याग दिया, क्योंकि वो सुंदरता उनके वस्त्रों से छुप रही थी, तो लोग इसी से तो आसक्त हो रहे थे। वस्त्र उतारना वस्त्रों का परित्याग मात्र नहीं था, इसके पीछे अक्क महादेवी का पुरुष वर्चस्व के विरुद्ध आक्रोश छिपा था। कहने का तात्पर्य क्या है, पुरुष शारीरिक सौंदर्य से जो है वो आसक्त होते। तो उन्होंने बोला कि मैं उस सौंदर्य को छिपाऊंगी ही नहीं, जब तक छिपा रहता है तब तक उसको पाने की लालसा हमारे अंदर रहती है, जब वो छिपा ही नहीं रहेगा तो तुम्हारे अंदर से वो लालसा ही समाप्त हो जाएगी। तो इस तरीके से वस्त्रों का उतारना क्या था कि वो पुरुष समाज की तरफ अपने गुस्से को व्यक्त कर रही थी। दिगंबर होना पुरुषों के लिए तो मान्य है, परंतु स्त्रियों के लिए वह वर्जित है। आप सभी जानते होंगे दिगंबर जैन, दिगंबर जैन के जितने भी लोग हैं, संत महात्मा हैं, वो बिना वस्त्रों के रहते हैं। आपने अगर ध्यान किया हो तो आपने ऐसा कहीं अगर देखा हो तो नहीं, अगर पढ़ा हो या अगर नहीं भी पढ़ा है तो अब आप इसके बारे में जान सकते हो। दिगंबर होना तात्पर्य होता है कि हम अपने शरीर के ऊपर से सभी आवरणों को हटा देंगे, तो उन्होंने भी वो सारे आवरण हटा दिए। अब ये किस तरीके से दिगंबर होना पुरुष के लिए तो मान्य है, अर्थात ये था कि पुरुष तो सारे कपड़े उतार सकते हैं, मगर स्त्रियों के लिए पूरे कपड़े उतारना गलत माना जाता था। तो ये चीज़ उन्होंने भी करी कि वो थे, उन्होंने भी वही दिगंबर अपना लिया। अक्क महादेवी की इस व्यंजना के विरुद्ध विद्रोह किया गया था और सिद्ध किया कि जो कार्य पुरुष कर सकता है वह स्त्री भी कर सकती है, इसमें कुछ भी अनुचित और निंदनीय नहीं है।
इस प्रकार अक्का महादेवी ने महावीर और महापुरुषों के समक्ष खड़े होने का प्रयास किया। तो इस तरीके से उन्होंने पुरुष समाज के सामने जो है एक विरु, के विरुद्ध आक्रोश यानी गुस्सा बताया कि ज़रूरी नहीं है कि जो हर एक क्षेत्र में आप काम कर सकते हैं कि सिर्फ पुरुष ही दिगंबर बन सकते हैं। उन्होंने खुद भी दिगंबर बनकर ये चीज़ साबित करी कि हम भी इस समाज में आ सकते हैं और अपने गुस्से को इसी तरह उन्होंने व्यक्त भी किया था। प्रश्न संख्या तेरह है, मीरा के काव्य में जो सरसता है क्या वैसी सरसता अक्का महादेवी की कविता में भी है? अब मीरा जो है वो श्री कृष्ण की अनन्य भक्त थी, ठीक है, श्री कृष्ण को अपना पति मानती थी। अब उनके जितने हमने पद पढ़े उनमें बहुत ज़्यादा सरसता हमको दिखाई देती है, हमें प्रेम दिखाई देता है, विरहा दिखाई देता है, सब कुछ दिखाई देता है। लेकिन क्या जब हम अक्का महादेवी के जो वचन पढ़ते हैं उसमें क्या शिव के लिए ऐसी भक्ति या ये सारी चीज़ें दिखाई देती हैं? मीरा का काव्य श्री कृष्ण के प्रति उनके समर्पण का, का, का काव्य है। मीरा ने श्री कृष्ण को अपना सर्वस्व माना। जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई कहकर मीरा ने उन्हें अपना पति बताया। हम्म मीरा अपने पति की चिर वियोगनी थी। चिर वियोगनी क्यों कहा गया है इसको हम बताते हैं। शुरू से लेकर आखिर तक वियोगनी। अब उन्हें श्री कृष्ण कहते हैं कि ऐसा माना जाता है कि वो आखिर में वो शिव की मूर्ति के अंदर ही समा गई थी। एक्चुअल क्या हुआ ये हमें भी नहीं जानते, लेकिन हमने ऐसा पढ़ा या थोड़ा सुना है कि वो बचपन से लेकर आखिर तक, आखिरी समय तक वो जो है श्री कृष्ण की आराधना करती रही, मगर शिव उन सॉरी क्या कहते हैं श्री कृष्ण उनको प्राप्त नहीं हुए और आखिरी समय में वो शिव की मूर्ति के अंदर ही समाहित हो गई थी। तो इसलिए उन्हें चिर वियोगिनी कहा गया, अर्थात वो हमेशा शुरू से लेकर आखिर तक वो उनके वियोग में ही रही। उनमें तड़प और पीड़ा है, पीड़ा और दर्द की यह गहराई ही मीरा के काव्य में सरसता का रहस्य है। यानी मैंने बोला ना कि वो श्री कृष्ण को अपना पति मानती थी, उसमें उनका प्रेम भी है, वियोग भी है, दोनों ही चीज़ें हैं और यही सारी चीज़ें जो हैं उनके काव्य को सरस बनाती हैं, क्योंकि वियोग भी निकल कर आ रहा है, प्रेम भी है, श्रृंगार रस पूरी तरीके से ओतप्रोत है। तो इसी कारण उनका पूरा काव्य सरस होता है, हमें पढ़ने में अच्छा भी लगता है और जो उन्होंने दर्द महसूस किया वो दर्द भी हम कहीं ना कहीं महसूस कर पाते हैं वियोग के कारण। उनमें वियोग श्रृंगार रस का सजीव चित्रण हुआ है। अक्का महादेवी भी अपने आराध्य चन्न मल्लिका अर्जुन के प्रति समर्पित थी, जैसे कि मीरा थी वैसे ही वो भी समर्पित थी, परंतु उनकी कविता में मीरा जैसा विरह का दर्द और पीड़ा नहीं है। जैसे मीरा के काव्यों में विरह है, यानी कि वो अपने प्रिय से दूर हैं तो उनसे मिलने के लिए मनुहार करती हैं, पति मानती हैं, दासी बनती हैं, सब कुछ वो कर रही हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें जो है वो अक्क महादेवी के काव्य में नहीं है, यानी कि वो विरह की पीड़ा उनके काव्य में देखने को नहीं मिलती है। उनकी कविता ईश्वर के प्रति समर्पित की ये प्रेरणा भले ही देता देता हो, परंतु उनमें मीरा के काव्य जैसी सरसता नहीं है। तो यानी कि वो जो अक्क महादेवी हैं उनके जितने भी हम काव्य रचनाएं पढ़ेंगे वो शिव को समर्पित हैं, लेकिन उनमें जो है शिव से विरह नहीं है, प्रेम नहीं है, वो क्या है, भक्ति कर रही हैं, भक्ति भाव कर रही हैं। मीरा के अंदर क्या था, वो दाम्पत्य रस था, वो दास्य भाव था, ये सारी चीजें थी। लेकिन जो अक्क महादेवी के अंदर जो उनकी भक्ति भावना है वो सिर्फ उनका आराध्य है, जिनकी वो पूजा करती हैं, इसके बारे में। लेकिन मीरा के अंदर वो प्रेम भी कर रही हैं, वो उनकी पत्नी भी बनकर रह रही हैं, तो ये सारी चीजें थी। इसलिए जो सरसता हमें मीरा के काव्य में देखने को मिलती है वो अक्क महादेवी के काव्य में देखने को नहीं मिलती है। प्रश्न संख्या चौदह है, कवयित्री ने मनोविकारों को संबोधित करके उनसे क्या कहा है? सारे मनोविकार क्या है? लोभ, क्रोध, मोह, ईर्ष्या, मद, भूख, प्यास, नींद, इन सभी को संबोधित करते हुए अपने आप से दूर चले जाने के लिए इन सारी चीजों को बोला है। कवयित्री ने मनोविकारों को संबोधित किया, उनसे कहा कि वे उसको अपने प्रभाव से मुक्त रखें, भूख प्यास उसे व्याकुल ना करे, नींद सताए नहीं, क्रोध उत्तेजित होकर उथल पुथल ना मचाए, मोह पाश में बांधे नहीं, लोभ ललचाए नहीं, ईर्ष्या जलाए नहीं, समस्त चराचर प्राणियों को इनसे मुक्ति मिले जिससे वह ईश्वर की आराधना कर सकें। तो कहने का सीधा मतलब क्या है, उन्होंने हर मनोविकार से मनुहार किया है। जैसे कि उन्होंने सबसे पहले क्या बोला कि भूख प्यास उन्हें व्याकुल, जब हमें भूख प्यास लगती है तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं ना, तो वो व्याकुलता मुझे नहीं होनी चाहिए। नींद नहीं आए, क्योंकि अगर ये सारी चीज़ें होंगी तो हम ईश्वर की आराधना नहीं कर पाएंगे, तो भूख प्यास नहीं लगे और नींद भी नहीं आए। क्रोध उत्तेजित होकर उथल, जब हम क्रोधित होते हैं, जब हमारे अंदर क्रोध आएगा तो जाहिर सी बात है कि हमारे अंदर कुछ अच्छा ही नहीं होगा, तो अच्छा ही नहीं होगा तो हम ईश्वर की आराधना कैसे करेंगे, तो वो हमारे अंदर उथल पुथल ना मचाए। मोहपाश में, में बांधे नहीं, यानी किसी चीज़ की आसक्ति मुझे नहीं हो, किसी चीज़ को पाने की ललक हमारे अंदर नहीं हो, मोह ना हो। लोभ ललचाए नहीं, हमारे अंदर लोभ यानी कि लालच नहीं होना चाहिए। ईर्ष्या जलाए नहीं, किसी की चीज़ को देखकर मेरे अंदर ईर्ष्या ना हो। तो इस तरीके से उन्होंने हमारे अपने सभी मनोविकारों से कहा है कि वो कृपया करके मुझे एक तरीके से छोड़कर चले जाएं ताकि मैं चन्न मल्लिका अर्जुन की आराधना कर सकूं।
प्रश्न संख्या पंद्रह है, अलंकार प्रयोग की दृष्टि से hey bhukh mat machal पद्यांश पर विचार कीजिए। अब आपको बताना है कि ये hey bhukh mat machal जो हमारे सामने पद्यांश रखा गया, दो पद्यांश है ना, एक तो hey bhukh mat machal और दूसरा है He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar. तो इन दोनों पद्यांश में जो पहला प्रथम वचन है hey bhukh mat machal, उसमें किस तरीके से अलंकारों का इस्तेमाल किया गया है। देखिए अभी तक आप इलेवेंथ क्लास में आ चुके हैं तो अलंकारों को आप अभी तक अच्छे से समझ चुके होंगे। क्लास नाइन्थ में आपने अलंकार पढ़े, टेंथ में भी पढ़े, तो इस तरीके से अलंकारों से आप परिचित हो चुके हैं। अलंकारों को खोजना समझना आपको आ चुका होगा। तो कोई भी कविता आए तो उसमें बिल्कुल भी घबराइए नहीं, कौन सा अलंकार कहाँ पर है इसे खोजने की कोशिश करिए। हम्म अब ये मत सोचिए कि हमें अलंकार आता है कोई भी रख दो हम देख लेंगे, लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिस जरूरी है। तो जब भी कोई कविता पढ़िए पहले अपने आप उनमें से अलंकार खोजने की कोशिश करिए, कौन सा अलंकार है, कहाँ है, क्यों है, सारी चीज़ें। यह पद्यांश अंग्रेजी भाषा से हिंदी खड़ी बोली में ये अनुदित रचना है। इसमें मनोभावों को संबोधित किया गया है। अंग्रेजी साहित्य की परंपरा के अनुसार अमूर्त भावों को संबोधन करने से जो अलंकार बनता है उसे अपोस्ट्रोफी कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर पूरा बताया जा रहा है। हिंदी में इसे अलंकार को संबोधन अलंकार कहा जाता है। अब जैसे अपोस्ट्रोफी यानी कि देखिए अब यहाँ पर हे भूख मत, अब हे भूख के बाद अपोस्ट्रोफी मार्क लगा हुआ है ना, तो वो आपका यहाँ दिया गया है, उसे हम संबोधन अलंकार कहते हैं। अब ये संबोधन अलंकार कब आता है? जब हम किसी को संबोधित करते हैं। हम्म जैसे यहाँ पर था He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar, इसके बाद अपोस्ट्रोफी मार्क है, तो उसी तरीके से यहाँ पर हे भूख के को संबोधित किया गया है। इसके अतिरिक्त हिंदी के आधार पर इस अंश में मानवीयकरण अलंकार भी है, यानी कि जहां पर हम देख रहे हैं जड़ वस्तुओं को मानवीय लक्षणों से कंपेयर किया जा रहा है, क्योंकि अमूर्त भावों को मनुष्यों की भांति आचरण करता दिखाया गया है। उस उनमें कुछ करने ना करने का आग्रह किया गया है। उनसे क्या करने के लिए आ गया, जैसे यहाँ पर जो अमूर्त भाव है, जैसे कि भूख है, नींद है, प्यास है, ये सारी चीज़ें हैं, अमूर्त हैं, ठीक है, इनसे कुछ ना करने के लिए बोला गया है। तो इस तरीके से इन सभी भावों में क्या है, मानवीयकरण अलंकार है। प्रश्न संख्या 16 है, hey bhukh mat machal पद्यांश की भा, भाषा शैलीगत विशेषताएं बताइए। तो जो भाषा शैली की जो विशेषताएं हैं उन्हें हमें यहाँ पर निकाल कर रखना है कि अक्का महादेवी ने किस तरीके से इसको लिखा है। प्रस्तुत पद्यांश की रचना मूल रूप से अंग्रेजी भाषा में हुई है, यह इसका हिंदी अनुवाद है। अनुदित पद्यांश की भाषा सरल खड़ी बोली है।
इसमें संबोधन शैली को अपनाया गया है। इसमें प्रयुक्त शब्द सुबोध और भावानुकूल है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये जब अनुमोदित किया जाता है तो हम जैसे हम संस्कृत भाषा से कोई चीज़ अनुमोदित करते हैं या कोई और क्षेत्रीय भाषा से करते हैं तो अलग हो जाता है। अंग्रेजी भाषा जैसे संस्कृत से ही सभी क्षेत्रीय भाषाओं का जो है वो प्रादुर्भाव हुआ है, ये हम सभी जानते हैं। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंश हमें बाकी भाषाओं में मिल जाता है, लेकिन अंग्रेजी भाषा पूरी तरीके से एक भिन्न भाषा है। तो उनका उनसे जब हम हिंदी में आपको अनुवाद अनुवाद करते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें बदल जाती हैं, वो सारा एक नेचुरल इफेक्ट नहीं आ पाता है। तो जैसे यहाँ पर किया गया है, तो इसलिए यहाँ पर जितना भी अनुमोदित किया गया इसे एकदम सरल से सरल भाषा में किया गया है। हम्म आपने दोनों पढ़े, दोनों पढ़ने के बाद कोई ऐसी लाइन या कोई ऐसा शब्द है जो आपको ना समझ में आया हो, ऐसा तो नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि एकदम सरल खड़ी बोली में किया गया है। अगर हम इसको ठेठ खड़ी बोली में करते तो ये आपके लिए थोड़ा समझना मुश्किल हो जाता। क्योंकि इंग्लिश से हिंदी में किया गया है इसलिए ये सरल है। अगर हम मान लो संस्कृत से हिंदी में करते तो ये थोड़ा सा मुश्किल होता, या किसी और क्षेत्रीय भाषा से करते तो भी मुश्किल होता कि उसमें समझना। लेकिन हिंदी से जब अंग्रेजी से हिंदी में कर रहे हैं तो वो आसान हमें जान पड़ता है। और चूंकि संबोधन शैली हमने बताया गया है कि एक तो भूख को संबोधित किया गया और दूसरा ईश्वर को बस संबोधित किया गया है, इसलिए दोनों में ही जो है आपका संबोधन शैली लगती है। लेकिन यहाँ हम hey bhukh mat machal के लिए बोल रहे हैं तो यहाँ पर hey bhukh mat machal के लिए संबोधन शैली का इस्तेमाल किया गया है। इसमें प्रयुक्त शब्द सुबोध और भावानुकूल हैं। सुबोध है मतलब हर एक चीज़ हमें आसान से समझ में आ रहा है और हर एक शब्द का भाव पूरी तरीके से निकल कर जो आ रहा है वो हमारी समझ में आता है। हर एक शब्द जो उसमें एक सिंगल वर्ड भी है उसका अपना एक भाव है, एक फीलिंग है जो हमें उसके रूप को प्रदर्शित कर रहा है। प्रश्न संख्या सत्रह है, कवयित्री ने ईश्वर की से भीख मांगने की प्रार्थना क्यों की है? अब वो क्यों कह रही हैं भाई, हम जैसे अब हम हैं, हम तो ये बोलेंगे, हम तो कभी नहीं बोलेंगे ईश्वर से कि मेरी परिस्थिति ऐसी आई कि मैं भीख मांगूं। तो उसी तरीके से लेकिन कवयित्री ने यहाँ उनसे बोला है कि मेरी इस परिस्थितियाँ ऐसी कर दो कि मुझे मेरे को भीख मांगनी पड़े। तो वो उन्होंने ऐसा क्यों कहा? उन्होंने इसलिए कहा है क्योंकि मेरे अंदर का सारा अहंकार मिट जाए। ठीक है, अब ये परिस्थितियां पैदा करो कि सारा अहंकार जब मिट जाएगा तो मैं भीख मांगने लगूंगी। अब मान लो मेरे अंदर तब भी थोड़ा सा अहंकार रह गया तो उस कंडीशन में मुझे भीख ना मिले, और भीख मिले भी तो वो नीचे गिर जाए और उसे कोई कुत्ता लेकर जाए। तो उन्होंने एक तरीके से ऐसी वर्स्ट कंडीशंस बनाने के लिए बोला है जिससे उनके अंदर का पूरा अहंकार समाप्त हो जाए।
कवित्री ईश्वर की भक्ति सच्चे मन से करना चाहती हैं। ईश्वर की सच्ची भक्ति के लिए भक्त का अहंकार रहित होना आवश्यक है। यानी कि हम जब शिव किसी की भी भक्ति, किसी भी ईश्वर की भक्ति हम करते हैं तो सबसे पहले अपने अंदर का मैं निकाल के अलग करना होता है। हम चाहते हैं कि अगर हम सच्ची भक्ति करें तो अगर हमारे अंदर अहंकार है तो ईश्वर हमारी उस भक्ति को स्वीकार नहीं करते हैं। तो यही चीज़ उन्होंने बोला है कि हम सच्ची भक्ति करना चाहते हैं तो इसलिए पूरी तरीके से अहंकार रहित होना चाहते हैं। उसे किसी सांसारिक वस्तु का स्वामी नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब तक हमारे पास कोई चीज़ रहेगी हमारे अंदर अहंकार बना रहेगा। इसीलिए संसार की किसी भी चीज़ का वो स्वामित्व नहीं रखना चाहती हैं। उनके पास अपना कुछ भी नहीं होना चाहिए। अपने मन में घमंड को मिटाने के लिए कवित्री चाहती हैं कि ईश्वर उनसे भीख मंगवाए। यानी कि एक तो पहले तो उन्होंने अपने पास से हर एक चीज़ को समाप्त कर दिया, क्योंकि जब तक मेरे पास कोई भी चीज़ रहेगी, उन्होंने बोला कि मेरे अंदर जो है उसको बचाए रखने की या उससे बेटर बनाने की जो चाहत है, यानी कि लालसा है, लालच है, ये कोई ना कोई मनोविकार मेरे अंदर रहेगा। तो सबसे पहले मेरे पास से सारी चीज़ें हट जानी चाहिए। अब जब सारी चीज़ें हट जाएंगी तो उसके बावजूद भी मेरे मन के अंदर अहंकार अभी बाकी है। उस अहंकार को मिटाने के लिए उन्होंने भीख मांगने जैसी परिस्थिति का निर्माण करने के लिए बोला। अब अक्का महादेवी ने अपने शरीर के कपड़े तक त्याग दिए थे, अर्थात उन्होंने अपने पास उन वस्त्रों तक को नहीं रखा था, क्योंकि कहते हैं ना वस्त्र भी अगर हैं तो वो हमारे शरीर को ढके हुए हैं, तो शरीर हमारा ढका हुआ है, इस चीज़ का हमको अहंकार होगा। तो इसलिए उन्होंने उन कपड़ों तक को त्याग दिया कि नहीं, मैं जो हूँ ऐसे ऐसे बन के रहूंगी कि मेरे पास एक चीज़ नहीं रहे। हम्म, एक बार एक जोड़ी वस्त्र भी रहेगा तो उसको भी बचाए रखने का एक मोह रहेगा ना, तो इसलिए उन्होंने वो मोह को भी त्याग दिया। अब उसके बाद उन्होंने वर्स्ट कंडीशन पैदा करी क्या कि मेरे अंदर का अहंकार मिटाओ, तो उसके लिए भीख मांगो, और तब भी अगर मेरे पास अहंकार बसता है तो मुझे भीख ही ना मिले, और मिले भी तो मुझे प्राप्त ना हो। तो इस तरीके से उन्होंने ईश्वर से अपने अंदर के अहंकार को मिटाने की प्रार्थना करते हुए भीख मांगने की कंडीशन पैदा करने के लिए कहा है। प्रश्न संख्या 18 है, तो कोई कुत्ता आ जाए उसे झपट कर छीन ले मुझसे, इस पंक्ति से कवयित्री ने क्या संदेश दिया है? अब उन्होंने क्या बोला कि भाई मेरे अंदर का जो अहंकार है वो तुम मेरे से मिटा दो। तो उसको मिटाने के लिए उन्होंने बोला कि मेरे पास तो एक तो सांसारिक कोई भी वस्तु नहीं होनी चाहिए, और जिसके लिए उन्होंने अपने शरीर के कपड़े तक त्याग दिए। अब क्या है, अभी अहंकार बाकी है, तो उसको उन्होंने बोला कि मुझसे भीख मंगवाओ। भीख मंगवाने की कंडीशन ये होगी मेरे अंदर का सारा अहंकार खत्म हो गया, लेकिन अभी भी मान लो भीख मांगते समय मेरे अंदर इतना सा अहंकार बाकी है, तो अब कंडीशन ऐसा ही करो कि मुझे भीख ना मिले।
अर्थात कोई मुझे कुछ दे ही नहीं। और मान लो सपोज अगर कोई कुछ दे भी देता है तो वो मेरी झोली में नहीं आए। तो दिया ना, कोई कुत्ता आ जाए उसे झपट कर ले जाए, अर्थात मेरे कोई कोई दे तो कोई कुत्ता उसी समय आ जाए और मेरे उस भीख को झपट कर लेकर चला जाए। अर्थात मेरे अंदर अगर अहंकार बचा हुआ है तो मेरे साथ ऐसी कंडीशन करना कि मुझे कुछ भी प्राप्त नहीं हो। कवित्री भीख मांगने जाए तो उसे कुछ भी ना मिले, कोई कुछ दे भी तो वह उसकी झोली में ना गिरे, नीचे गिर जाए। उसको उठाने को हाथ बढ़ाने पर कोई कुत्ता उसे झपट कर उठा ले। इस पंक्ति में कवयित्री ने संदेश दिया है कि सांसारिक वस्तुओं से पूरी तरह मोह भंग होने पर ही ईश्वर की प्राप्ति संभव है और मोह भंग होने के लिए आवश्यक है सांसारिक वस्तुओं की प्राप्ति के सभी रास्ते बंद हो जाएं। अब क्या है, ये जो सांसारिक वस्तु है इसमें भोजन भी आता है। तो उन्होंने बोला है ना कि भूख भी मेरे को नहीं सताए, तो इसीलिए उन्होंने बोला कि अहंकार मिटाने के लिए आपने भूख तो कहते हैं भीख तो मंगवा दी, लेकिन अभी भी मेरे अंदर अहंकार बाकी है, मेरे अंदर एक मनोविकार भूख जैसी स्थिति अभी बाकी है। तो उस भूख की स्थिति को मिटाने के लिए क्या ज़रूरी है कि मुझे भीख ही प्राप्त नहीं हो, यानी कि कंडीशन ऐसी हो जाए कि मुझे कुछ ना हो। तो सबसे पहले ये मोह भंग का होना ज़रूरी है। तो ये सारी कंडीशन वो सिर्फ इसलिए पैदा कर रही है ताकि किसी भी सांसारिक चीज़ का मोह उन्हें ना रहे, कोई मनोविकार नहीं रहे, अहंकार नहीं रहे, कुछ नहीं रहे। इसीलिए वो भीख मांगने और भीख में मिली किसी चीज़ को कुत्ते द्वारा झपट ले जाने का भी उन्होंने संदेश दिया है। प्रश्न संख्या 19 है, He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar में अलंकार बताइए। अब ये जो हमारे सामने जो दूसरा वचन है, He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar, इसमें कौन-कौन से अलंकार आए हैं और किस तरीके से प्रयुक्त किए गए हैं, आपको ये बताना है। प्रस्तुत पंक्ति में ईश्वर को संबोधित किया गया है। किसी अमूर्त भाव आदि को संबोधन करने पर संबोधन अलंकार होता है। तो देखिए, अक्क महादेवी के जो दो वचन हमारे पास आए हैं, दोनों में ही संबोधन अलंकार है। ठीक है, ये चूंकि इंग्लिश से हिंदी में आए, ये चीज़ हमने आपको बताया, अपोस्ट्रोफी ही आता है, तो अपोस्ट्रोफी में हमें हिंदी में उसे हम संबोधन कहते हैं। तो ये धीरे धीरे सीधे क्या हो गया, ये एक संबोधन अलंकार है दोनों ही। पद्यांश में इस पंक्ति में जूही के फूल जैसे ईश्वर अर कहा गया है। इसमें उपमेय और उपमान की समानता जैसे शब्द से व्यक्त होने के कारण उपमा अलंकार है। क्योंकि अब क्या है, जूही के फूल जैसे ईश्वर, अब यहाँ पर ईश्वर, ईश्वर को कैसा बताया गया, जूही के फूल के समान, तो उनको उपमा दी गई है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, उपमा अलंकार होगा। तो ये दो अलंकारों को आप यहाँ पर प्रयुक्त होते हुए देख सकते हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या 20, He Mere Juhi Ke Phool Jaise Ishwar पद्यांश में किस छंद का प्रयोग किया गया है? आप सभी को पता है कि जब कविता का निर्माण किया जाता है तो छंद का होना जरूरी माना जाता है, या तो कविता छंद युक्त होगी या छंद मुक्त होगी। तो अब आपको यहाँ बताना है कि छंद है तो कौन सा छंद है और छंद मुक्त है तो कोई बात ही नहीं है। उपर्युक्त पद्यांश अंग्रेजी भाषा से हिंदी में अनुमोदित रचना है। इसमें तुक विहीन मुक्त छंद का प्रयोग किया गया है, यानी कि ये क्या है, मुक्त छंद है, ठीक है, इसमें छंद नहीं है। पद्यांश की पंक्तियां छोटी बड़ी हैं, परंतु उनमें काव्य की सरसता तथा प्रभाव है, प्रवाह है। तो कहने का तात्पर्य यहाँ पर क्या है कि ये एक मुक्तक छंद है, पहली चीज ये है। तो चूंकि हर लाइन बराबर नहीं है, कोई लाइन बहुत बड़ी बोली गई है, कोई छोटी बोली गई है, इसलिए इसमें हम कोई भी छंद नहीं दे पाए क्योंकि तुक नहीं मिलते हैं। फिर उसके अलावा इस काव्य में सरसता है, यानी कि हमें हर एक चीज़ बहुत आसानी से प्रवाह के साथ पढ़कर सुनाई गई है, हर एक चीज़ एक दूसरे से संबंधित है, इसलिए वो सरसता और प्रवाह हमें उनके काव्य में देखने को मिलता है। यहाँ भावों की सरसता नहीं है, यहाँ काव्य में यानी कि शब्दों में सरसता है, क्योंकि अगर भावों में सरसता होती तो हम ये बोलते हैं कि वो मीरा के काव्य के बराबर हो जाते, क्योंकि मीरा के काव्य में भावों की सरसता है। लेकिन अक्क महादेवी का जो काव्य हमारे सामने अनुमोदित होकर आया है उसमें आप शब्दों की सरसता देखेंगे, ठीक है, प्रवाह देखेंगे, सभी एक दूसरे से बंधे हुए से प्रतीत होते हैं। तो इस तरीके से इस पूरा पाठ यानी कि दोनों ही वचन के जितने प्रश्न निकल सकते थे हम आपके लिए लेकर आए। तो बहुत अच्छा ही है क्योंकि इसमें ज़्यादा मुश्किल दोनों ही वचन नहीं है, बस बहुत आसानी से हमें सारी चीज़ें समझ में आती हैं। बस आपको मेन ये समझना है कि जो बात उन वचनों में बोली गई है उसके पीछे के भाव क्या हैं। जब आपको वो भाव एक बार में समझ में आ जाएंगे तो क्वेश्चंस कहीं से भी बना लीजिए, ईजी हो जाता है। Magnet brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की 100% फ्री एजुकेशन देता है। यानी कि आप किसी भी क्लास में हैं, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, आप यहाँ आकर इत्मीनान से पढ़ सकते हैं, जितने चाहें उतने वीडियोस दे सकते हैं, जितनी बार देखना चाहें देख सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट, कोई भी कूपन, कोई भी पैकेज लेने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ये सभी फ्री वीडियोस आपको यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट magnet brains डॉट कॉम पे और हमारा ऐप जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, तीनों ही जगह बहुत ही निश्चिंत होकर देख सकते हैं। यानी कि तीनों ही जगह आपको 100% फ्री वीडियोस ही देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन इसके अलावा जब हम ऑनलाइन पढ़ते हैं तो हमें बहुत तरह की परेशानियां होती हैं, जैसे कि हमें सही टॉपिक नहीं मिलता, सही चैप्टर नहीं मिलता। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों का निवारण आपके लिए हम लाए हैं। जब आप हमारी वेबसाइट और हमारे ऐप से पढ़ते हैं तो यहाँ हमने आपके लिए हर एक चीज़ बहुत ही सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज करी है, ताकि आप इजी वे से अपनी क्लास, सब्जेक्ट और चैप्टर तक, इवन टॉपिक तक पहुँच सकें और आपका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं हो, आपको ढूंढने के लिए कोई परेशानी ना उठानी पड़े।
यहाँ पर जब आप आएंगे तो आपको यहाँ पर जो है सबसे पहले अपना जो है वो मीडियम सेलेक्ट करना है। आप हिंदी मीडियम है, इंग्लिश मीडियम है या जो भी बोर्ड है आपका उसको सेलेक्ट करना है। उसको सेलेक्ट करने के तुरंत बाद ही आपके सामने सारी क्लासेस हैं। अपनी क्लास सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए, बुक सेलेक्ट कीजिए। बुक सेलेक्ट करने के बाद आपको चैप्टर सेलेक्ट करना है। सारे चैप्टर जो भी जब आप बुक सेलेक्ट करोगे तो सारे चैप्टर आपके सामने होंगे, तो जो भी चैप्टर आपको पढ़ना है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही उस चैप्टर को हमने अलग अलग टॉपिक्स में समझाया है, यानी कि अलग अलग पैटर्न से समझाया है। सबसे पहले हमारा आता है NCERT solution, sorry detail explanation, फिर एनसीईआरटी सोल्यूशन, फिर उसके बाद multiple choice question, complete chapter revision, most important question. तो ये सभी पैटर्न हमने आपके लिए कवर अप करें। इसके अलावा आपका जब फाइनल एग्जामिनेशन होते हैं तो उस दौरान हम आपके लिए एमबीई सैम्पल पेपर यानी magnet brain सैम्पल पेपर लेकर आते हैं आपका अच्छे से प्रैक्टिस कराने के लिए। फिर उसके अलावा जो हमारे बोर्ड क्लासेस हैं उनके लिए हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स लेकर आते हैं। तो पूरे साल जहां हम आपको चैप्टर समझा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, वहीं एग्जाम्स के दौरान आपके एग्जाम्स की पूरी तैयारी भी निःशुल्क ही करवाते हैं। इसके लिए आपको कोई पेमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से ये सारा आपको अच्छे से पढ़ाने के लिए है। तो ये चैप्टर तो हमारा ख़त्म हो गया, लेकिन अभी काव्य खंड के चैप्टर और बाकी हैं। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट नए चैप्टर के साथ। Thank you for watching, bye bye.